जय मातादी बंधू, साधर प्रणाम इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ब्रशब राशी के महाराशी कल के बारे में धिनांक 23, 24, 25, 26, 27 और 28 अक्टूवर के लिए आप से लोदे कि इस वीडियो को आप आखरी तर बेखें जिससे कि ब्रशब राशी वालों को पता चल जाएगा कि उनके साथ आगे आने वाले 6 दिनों में क्या-क्या हो सकता है इस तरह के वीडियो और पानी के लिए तेशी भक्ती चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर दबाएं और अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करें आपको बताते कि इन दिनों के पहले दो दिनों में आपको कामकाजी जीवन में अच्छी बढ़त रहेगी यदि आप कहीं साक्षात कायों के लिए जाना चाह रहे हैं तो प्रयास करें आप सफल रहेंगे इस दोरान आपकी सेहत अच्छी रहेगी घर ग्रस्ती में खुशियों की स्थिति रहेगी पत्मी पर बच्चों को भी अपने व्यस्त समय से कुछ समय देने के लिए आप तयार रहेंगे इन दिनों के आगले दो दिनों में आपको उम्मीदों से कहीं अधिक लाब होगा अध्यान के छेतरों में आपके प्रयास सफल रहेंगे विश्यों में आपकी अच्छी पकड़ रहेगी प्रेम संबंदों में मधुर्था की स्थिति रहेगी इसोरा आप पुत्र पुत्र की प्रगती से संतुस्ट रहेंगे और अंतिम दो दिनों में आपको अधिक धन व्याय करने की जरूरत रहेगी सेहत में गड़वड़ी की स्तिती रहेगी किन्तु अंतिम एक दिन में आपके चेहरे की रोनत्ता बनी रहेगी आप नियमिद व्यायाम के छेतरों में देजी से आगी बढ़ते रहेंगे विवाहिक जीवन आपका कुशहाल रहेगा आपको बताते कि इन दिनों आपके लिए चंद्रदेव का गोचर तीसरे भाव में होगा जिसके परिणाम स्वरूप आप भाई बेहनों के साथ समय बिताएंगे और उनका ध्यान रखेंगे चोटी मनुरंचक और आनन दायक यात्राएं होगी जिनसे आपको धन लाब भी होगा इसके बाद चंद्रदेव आपके चतुरत भाव में विराजमान होगे और इसके परिणाम स्वरूप कारेच्षेतर के साथ साथ पारिवारिक जीवन में भी अच्छे समय की आवाजाही होगी परिवार की प्रती आप अपने दायतों का निर्वाह करेंगे और कोई महत्यपून निर्णय भी लीगे ध्यान रखेंगे कारेच्षेतर में अधिक महनत करने पर ही परिणामों की प्राप्ती होगी आपको बदा दें इन दिनों के बीच में चंद्रमा पंचम भाव में गोचर करेंगे जहां मंगल से यूति करने के बाद चंद्रमंगल योग बनेगा और अच्छी आमदनी का स्त्रोथ प्राप्त हो सकता है हालकि आपकी संतान के लिए थोड़क कम अनुकूल होगा और उन्हें बुखार या फोड़े फोंची जैसी समस्या हो सकती है शिक्षा के छेतर में एकागर्था की कमी से आपको जूजना पड़ सकता है वहीं इन दिनों के अंत में चंद्रमा आपके छटे भाव में पहुचेंगे जहां पर सूर्य और शुक्र की यूती है इस स्थिती में महिलाओं से अच्छा व्यावार करना आपको बहतर परिणाम देगा अन्यता उन्चे जगड़ा हो सकता है धन्हानी के योग बनेंगे इसलिए सोच समझ कर ही निवीश करी बुद्धुदेव का गोचर आपके सात्वे भाव में होगा जिसे दामपत्य जीवन में जहां एक और मीठी मीठी बाते होगी तो वहीं बुद्धी का टकराव भी होगा हाला कि ब्रहस्पत्य को पस्तिती आपके लिए अधिक नुकूल नहीं होगी इसलिए इस समय को आराम से निकल जाने देने में ही आपकी भलाई है क्योंकि तबे आपका दामपत्य जीवन सोचार रूप से चल पाएगा व्यापार के छेतर में आप उन्नती प्राप्त करेंगे बंधो ये था महाराशी फल ब्रशब राशी के लिए इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें इश्वर आपकी हर मनो कामना को पूरी करें कमेंट बॉक्स में जय मातादी जरूर लिखें देशी भक्ती चनल को जरूर सबस्क्राइब करें बेल आइकन जरूर दबाएं जय मातादी